हालो फ्रेंड यूर वालकम टू माई यूटूब चानल टेकमेट तो फ्रेंड आज हम लोग इस वीडियो के मैध्यम से CNC मशीन में यूज होने वाली मोडल तथा नोन मोडल कोड के बारे में बिस्तार से जानेंगे तो आएए देखते हैं CNC में काम करने वाला चाहे वो अपरेटर हो सुफर वइजर हो या फिर परोड़र किसी को भी मोडल तयाल's Arc Consumer arbeiten के बारे में जान करी रहना बहुत ही जरूरी है तो आएए फ्रेंड हम लोग सबसे फ़ेल मोडल कोड के बारे में जानेंगे तो जैसे कि कि आप लोग देख पा रहे हैं model code the G codes which effect continue in the program once specified until it is cancelled or overridden by another code or known as model code so friend model code का मतलब यह होता है कि जब भी हम लोग कोई भी program में model code को input किये हैं वो active हो जाता है जब तक कि कोई दुसरा code से उसको deactiv नाग करें तो इस तरह का G00, G01, G02, G03 इस तरह का बहुत सारी code है G code में जो model code है यह model code एक ऐसा code है जिसको हम लोग मशीन पे चलाने के बाद यह active रहती है और हमें दुसरी कोई code का यूज करना पड़ता है इस code को deactiv करने के लिए जैसे G15 G15 जो है polar coordinate system selection को cancel करता है तो फिर अगर हम लोग polar coordinate system को G16 के help से अगर कोई polar coordinate system को हम read कर आ रहे हैं तो हमें उसे G15 के सहता से cancel करना होता है इस तरह से काफी code जो है G code में model code होता है जैसे for that और एक में उधारन अप लोग को पेस करने जा रहा हो जैसे G21 G21 का मतलब होता input in mm सो फ्रेंड अगर कोई आदमी कोई में मशीन पे G21 एक्टिव करके चला जाता है और अगर next कोई operator आती है और उसे इंच में चलाना चाहता है तो उसको G20 के द्वारा डिक्टिव करके फिर इंच में एक्टिव करना पड़ता है ताकि मशीन जो है प्रोराम को इंच में रीड करें इस तरह से जो है model code को पेस के जाता है सो फ्रेंड model code एक ऐसा code है जो एक्टिव होता है जब तक कि हम लोग कोई की दुसरा code से उसको डिक्टिव ना करें सो फ्रेंड आईए आप देखते हैं हम लोग non-modal code के बारे में सो जैसे कि देख पार हैं आप लोग non-modal code the G codes which effect only in the block where it is defined are known as non-modal code so friend non-modal code ऐसा code होता है जो कि suppose that कोई भी ब्लॉग में हम इसको define कर रहे हैं जब भी program run होती है तो वो active हो जाता है उस ब्लॉग के according और जैसे ही next ब्लॉग में चलती है तो वो automatic deactiv हो जाता है यानि non-modal code को किसी special code का जुरुत नहीं पड़ता है deactiv करने के लिए तो वह ऐसा सारा code को हम लोग non-modal code में रखते हैं जैसे ही आप लोग देख पा रहे हैं G04, G28 और G52 यह सारी जो है non-modal code है फ्रेंड आसा करता हूँ कि आप लोग इस वीडियो के मध्यम से model तथ non-modal code के बारे में समझ गये होंगे सो फ्रेंड मेरा यूट्यूब चानल टेकमेक को सब्सक्राइब लाइक तथा कमेंट जरूर करें थैंक्यू सो मच